Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ किस तरह से मैं ये जो परवल है इसका मैं आपको बहुत ही अच्छा सा भरवा वाला सब्ज़ी दिखाऊंगी। तो चलिए मैं इसे बताती हूँ क्या करना है। पहले तो आप सारे परवल को इस तरह से आप छील लें। वैसे तो परवल के बहुत सारे नाम हैं, तो आप समझ जाइएगा, आपको जो भी नाम पसंद है आप वो बोल सकते हैं। मैं यहाँ पे परवल बोल रही हूँ। ये देखिए, मैं इसके जो ऊपरी जो छिलका है छुरी की हेल्प से इसे मैं निकाल ले रही हूँ। ये देखिए, इस तरह से इसको साफ़ कर लेना है। इसी तरह से बाकी के भी करके और बीच से इसको छेद कर देना है और अंदर का इसे आप धो लीजिए, ठीक है। आप देख रहे हैं मैंने इन सबको धो लिया है। ये देखिए इस किस तरह से करना है। ये बीच से आपको थोड़ा सा पूरा नहीं काटना है, बीच से आपको कट लगाना है और अंदर का जो इसमें का बीज ऊज है जो भी है अंदर का सब निकाल लीजिएगा। इसको फेंकना नहीं है, इसका हम मसाला बनाने वाले हैं। तो इसे भी आप अच्छे से एक प्लेट में आप रखिएगा, जैसे कि यहाँ पे मैं रख रही हूँ। देखिए किस तरह से आपको करना है, आप बस देखते जाइए और करते जाइए। बहुत ही इजी सी रेसिपी है, बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। तो मैंने यहाँ पे वो जो अंदर का था उसे भी निकाल लिया। अब उसी में मैं प्याज को कट कर रही हूँ। प्याज को आप अच्छे से छील के धो लें, उसके बाद कट करें, क्योंकि धोने के बाद ही आप इसे काटिएगा, नहीं तो फिर वो मसाला जो है उसी में मैं काट रही हूँ, तो अगर बिना धोए काटेंगे तो फिर उसे धोना पड़ेगा, तो वो ख़राब भी हो सकता है। इसलिए प्याज को आप पहले धो लें। ये देखिए किस तरह शेप में मैं कट कर रही हूँ, ऐसे ही आपको भी कट करना। अब मैंने यहाँ पे एक लिया है कढ़ाई, उसमें मैंने डाला है सरसों का तेल। देखिए मैंने कितना डाला है, चार से पाँच बड़े चम्मच तेल डाला है मैंने सरसों का तेल। अब हम उसमें डालने वाले हैं ये जो प्याज और ये अंदर का जो था वो भी मैं इसमें दोनों को डाल दे रही हूँ। ये देखिए मैंने प्याज और इसे एक साथ ही दोनों को डाल दिया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, मिलाएंगे। चलिए देखिए सारे प्याज को मैं इसमें डाल दी हूँ। ये देखिए इसे आप अच्छे से मिक्स करें और इसके अंदर अब हम अपने सारे मसाले भी ऐड करने वाले हैं। तो चलिए मैं उन्हें भी आपको एक एक करके दिखाती हूँ। तो सबसे पहले मैं इसमें डालने वाली हूँ हल्दी। ये देखिए मैंने लिया है हल्दी। मैंने इसमें एक से दो चम्मच डाला है हल्दी, छोटे चम्मच से डाला है मैंने डेढ़ चम्मच। आप भी उसी अंदाज से डाल लें। और ये जो नमक है ये मैंने स्वाद अनुसार इसमें डाला है। आप ये याद रखें कि जो आपका परवल है उसमें भी नमक जाना चाहिए। ये देखिए अभी अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया और अच्छे से मिला लिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं मसाला डाल रही हूँ, जीरा मिर्च और जीरा मिर्च का जो ये है पेस्ट मैंने उसे अच्छे से पीस लिया था जीरा और मिर्च को। इसे अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए।
और इसे मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं ये कितना स्पाइसी दिख रहा है। इसे आपको अच्छे से सुखाना है ताकि उसके अंदर परवल के अंदर हमें इसे फिल करना है। तो ये देखिए पूरा ये सूख चुका है और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये आम, कच्चा आम है। कच्चे आम को मैंने अच्छे से पीस लिया है और इसे मैं इसमें डाल रही हूँ। आप चाहे तो आप इसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हो, पर अभी मेरे पास कच्चा आम अवेलेबल था तो मैंने इसे डाल दिया है। इसे आपको स्किप नहीं करना है, कोई भी खट्टी चीज़ आपको इसमें डालना है तभी इसका जो टेस्ट है वो ज़्यादा उभर के आता है, तो आपको इसे ज़रूर डालना है इसमें। तो ये देखिए इन दोनों को मैं डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर रही हूँ। देखिएगा कि नीचे ये चिपकने लगता है तो आप थोड़ा ध्यान से चलाइएगा कि नीचे चिपके ना। और ये देखिए मैंने इसे खाली कर लिया इस कटोरे में और उसी कढ़ाई में, उस कढ़ाई को आप धोइए मत, उसी कढ़ाई में आप वापस से तीन चार बड़े चम्मच तेल डाल दीजिए। वैसे तो इसमें और भी, भी तेल जाएगा क्योंकि हम लोग जो परवल है उसे हम लोग फिल करेंगे उससे और उसको फ्राई करने वाले हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे ले लिया है ये मसाला और ये परवल के अंदर मैंने हम लोग जो छेद किए थे उसी में अब हमें ये भर देना है। ये देखिए इस तरह से आप दबा के देखिएगा कि टूटे ना बस, और इसमें आप अपने अंदाज से देखिएगा भर दीजिएगा, ज़्यादा मत भरिएगा लेकिन ध्यान से आप इसमें भर दीजिएगा ताकि सब में हो जाए। और जो एक्स्ट्रा बचे होते हैं ना उसे आप इस तरह से दबा के निकाल लीजिएगा। ये देखिए कितने आराम से ये हो चुका है। बहुत इजी सा रेसिपी है, कोई भी बना सकता है। और जिस जिस जगह यहाँ पे कट लगा हुआ था उसी साइड से आप इसमें रख दीजिए। गैस मैंने स्लो किया हुआ है क्योंकि अभी और भी भरना है, इसलिए देखिए कितने आराम से हो जा रहा है। मैं एक और आपको करके दिखा दे रही हूँ, देखिए। और इस तरह से एक्स्ट्रा जो है उसे आप निकाल लीजिए और इसमें आप वापस से रख दीजिएगा। देखिए देखिएगा कि एक्स्ट्रा ना जाए, क्योंकि एक्स्ट्रा जाएगा तो फिर आपका तेल जो है वो ख़राब होने लगेगा, क्योंकि तेल के तेल में वो मिक्स हो जाता है तो तेल ब्लैक ब्लैक हो जाता है, तो आप उसका ध्यान रखिएगा। ये देखिए मैं यहाँ पे तीन चार डाल दे रही हूँ। आप कढ़ाई की क्वांटिटी क्वांटिटी से ही डालिएगा, ज़्यादा मत डालिएगा वरना दिक्कत भी हो सकता है। तो मैंने यहाँ पे कुल पाँच डाल दिए हैं और इसे आप धीरे धीरे करके हिला हिला के चलाना है। ये देखिए ये नीचे से पक चुका है। अब मैं इसे हल्के हल्के हाथों से इसे पलट पलट के आगे पीछे सब जगह से सेक रही हूँ। इसे आप एक एक करके ही हिलाइएगा वरना ये टूट जाएगा। सब्ज़ी की तरह जल्दी जल्दी मत चलाइएगा, धीरे धीरे आराम से पकौड़ों की तरह आप इसे हल्के हल्के हाथों से चलाइएगा, ठीक है। देखिए, और इसे आप अच्छे से सिकने दीजिएगा। जब अच्छे से सिक के लाल लाल हो जाएगा तो ही हमें इसे निकालना है। अभी तो ये ग्रीन ग्रीन है तो ग्रीन नहीं होना चाहिए, इसे आप लाल लाल रहना चाहिए।
हमको नहीं हमसे मतलब ना कुछ अपना काम देखो।
देखिए साइड साइड का जो है कभी थोड़ा थोड़ा वो उस कलर में हो चुका है।
बिना मतलब आ जाते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये सिक चुका है, ग्रीन बिल्कुल हट चुका है। और ये जो बाकी के हैं मैं सब निकाल ले रही हूँ। और मेरा जो तेल है वो ब्लैक हो चुका है क्योंकि इसका जो मसाला है वो उसके अंदर ट्रांसफ़र हो चुका था। आप कितना भी कोशिश करोगे तो वो जाएगा ही, तो उसका हम लोग टेंशन नहीं लेना। ये देखिए मैंने ये बना के रेडी कर लिया है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।